नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 25 अक्टूबर 2022 को लगने वाले सूर्य ग्रहण के बारे में। यह ग्रहण कहाँ कहाँ दिखाई देगा, समय क्या रहेगा, इसके अलावा गर्भवती महिला को बहुत सारी सावधानियां रखने को कही जाती हैं, तो आपको क्या-क्या सावधानी रखनी है, किन बातों का ध्यान रखना है और क्या-क्या करना है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और देखिए, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए अब जानते हैं। सो फ्रेंड्स देखो, वैसे तो आपको मालूम ही होगा कि 25 अक्टूबर को गोवर्धन पूजा है और हम गोवर्धन पूजा बहुत ही धूमधाम से मनाते हैं, लेकिन इस बीच ग्रहण लग गया है तो क्या कर सकते हैं। लेकिन आ, ऐसा माना जा रहा है कि इस ग्रहण का दीपावली पे या फिर गोवर्धन पूजा पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि यह ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देने वाला है। कहाँ कहाँ दिखाई देगा उसके बारे में जानेंगे अभी, लेकिन भारत में यह ग्रहण दिखाई नहीं देने वाला है। और आपको मालूम ही है कि सूतक काल लगभग 12 घंटे पहले लग जाती है अगर सूर्य ग्रहण है तो, और चंद्र ग्रहण में लगभग 8 से 9 घंटे पहले सूतक काल लग जाता है। लेकिन क्योंकि भारत में यह ग्रहण दिखाई नहीं देगा तो आपको सूतक काल भी नहीं मानना है, क्योंकि सूतक काल का मतलब होता है अशुभ समय, यानी कि खराब समय जिसमें कि कोई भी अच्छा काम नहीं करना होता, शुभ कार्य नहीं करना होता। तो सूतक काल मान्य नहीं होगा, तो आप आराम से अपना सारा काम कर सकते हैं, ठीक है। और बात करें 25 अक्टूबर को लगने वाला ग्रहण कहाँ का दिखाई देने वाला है, तो यह ग्रहण अटलांटिक में, इसके अलावा अफ्रीका के उत्तरी पूर्वी भागों में, यूरोप में, इसके अलावा यह एशिया के दक्षिण और पश्चिमी भागों में दिखाई देने वाला है, ठीक है। तो कुछ जगह दिखाई देने वाला है और बहुत सारी जगह दिखाई नहीं देने वाला है। अगर हम भारत की बात करें तो भारत में यह ग्रहण नहीं लगेगा, तो आपको चिंता नहीं करनी। इसके बाद टाइमिंग की बात करें तो भारत के समय के अनुसार यह ग्रहण 25 अक्टूबर को शाम चार बज के बाईस या तेईस मिनट मान सकते हैं, इतने बजे से लग जाएगा और शाम छः बज के चौबीस या फिर पच्चीस मिनट पे यह ग्रहण समाप्त हो जाएगा। तो शाम के टाइम में यह ग्रहण लग रहा है। बाकी आ, ऐसा है कि भारत में ग्रहण नहीं लगने वाला है, तो आपको ग्रहण के नियमों को ज़्यादा पालन करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन फिर भी देखिए, ग्रहण के दौरान बहुत सारी चीज़ें नहीं की जाती है, जैसे कि ग्रहण के दौरान पूजा पाठ नहीं किया जाता है, मंदिर के कपाट बंद कर देते हैं क्योंकि अशुभ समय माना जाता है इस वजह से, ठीक है। इसके अलावा घर से बाहर नहीं जाना होता, कुछ खाना पीना नहीं होता, तो बहुत सारी पाबंदियां होती हैं, सोना नहीं होता है, तो ग्रहण के दौरान ये सब कार्य नहीं करना होता। लेकिन भारत में यह ग्रहण नहीं लगने वाला है, तो आप आराम से अपने काम को कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं गर्भवती महिला के बारे में। तो देखिए जी, बहुत सारे लोग ग्रहण को बहुत ज़्यादा मानते हैं, नहीं हमें ग्रहण से बच के रहना है। बहुत सारे लोग इस चीज़ को ज़्यादा नहीं मानते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि जैसा होता है वैसे ही मान लेते हैं कि हाँ जी ग्रहण नहीं लग रहा है तो हमें ग्रहण के नियमों का पालन नहीं करना है। तो सब टाइप के लोग होते हैं और सभी की थिंकिंग अलग होती है। तो देखिए जी, ग्रहण के दौरान तो आपको बहुत सारी चीज़ें करने के लिए मना किया जाता है। जैसे कि कहा जाता है कि ग्रहण के दौरान आपको किसी भी नुकीली चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना है, जैसे कि चाकू छुरी का इस्तेमाल नहीं करना, पेन पेंसिल सुई या फिर जो भी नुकीली चीज़ें हैं, धारदार चीज़ें हैं, उनका इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि इससे बच्चे के शरीर पे प्रभाव पड़ जाता है। तो आप ये काम मत कीजिएगा।
इसके अलावा कहा जाता है कि ग्रहण के दौरान गर्भवती महिला को कुछ खाना पीना नहीं चाहिए, मतलब कि किसी को भी कुछ खाना पीना नहीं चाहिए। लेकिन देखिए गर्भवती महिलाएं हैं, भूख लगती है और घर में बच्चा भी है, तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं कि ग्रहण लगने से पहले ही अपने खाने में, पीने के पानी में तुलसी के पत्ते रख सकते हैं। इससे खाना दूषित नहीं होगा, क्योंकि ग्रहण में बहुत सारे बैक्टीरिया, नकारात्मक चीज़ें पनपने लग जाती हैं जो कि आपके खाने को दूषित कर सकती हैं, पीने के पानी को ख़राब कर सकती हैं। लेकिन तुलसी का पत्ता काफ़ी शुद्ध होता है, काफ़ी ज़्यादा गुणकारी होता है, तो इससे आपका खाना ख़राब नहीं होगा, पीने का पानी ख़राब नहीं होगा और आप आराम से ग्रहण के दौरान भी खा पी सकती हैं। इसके बाद बात आती है सोने के बारे में। तो देखो जी, शाम के टाइम में वैसे भी कोई सोता नहीं है, लेकिन आपको सोने की आदत है तो गर्भवती महिलाएं तो थोड़ा आराम कर सकती हैं, लेकिन कोशिश करें कि आप सोए ना, ठीक है। जो लोग मानते हैं, जो लोग नहीं मानते हैं वो तो कुछ मत करें, ठीक है, उनको कुछ करना ही नहीं है, जैसे अपना रोज़ाना लाइफ जीते हैं वैसे ही जिए। लेकिन जो लोग मानते हैं, थोड़ा बहुत तो उनको लगता है कि कोई दिक्कत ना हो जाए क्योंकि ग्रहण है, तो उन लोगों के लिए मैं बता रही हूँ। इसके बाद देखिए ये भी कहा जाता है कि ग्रहण में आपको यूरिन पास नहीं करना, लेकिन आपको मालूम ही है कि भाई वो पुराने ज़माने में कही जाती थी, क्योंकि पुराने ज़माने में हमें घर से बाहर निकल के यूरिन पास करने जाना होता था, पोटी करने के लिए जाना होता था, इस वजह से मना करते होंगे शायद, क्योंकि ग्रहण को लगते हुए नहीं देखना चाहिए। ग्रहण के दौरान बहुत सारी चीज़ें हमारे वातावरण में होती हैं, बहुत सारी नेगेटिव एनर्जी बाहर आ जाती है, बहुत सारा बदलाव होता है, परिवर्तन होता है, इस वजह से गर्भवती महिलाओं को मना किया जाता होगा घर से बाहर ना जाएं। तो इस वजह से ग्रहण के दौरान यूरिन पास करने के लिए मना किया जाता होगा। लेकिन आज के टाइम में घर के अंदर ही हमारा बाथरूम होता है, तो आप आराम से यूरिन पास कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद कहते हैं कि ग्रहण के दौरान आपको चूल्हा के पास नहीं जाना चाहिए, खाना पीना नहीं बनाना चाहिए। तो ये काम आप पहले कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि इस टाइम आप खाना पीना बनाएं। और देखिए वही बात है कि पुराने ज़माने में घर से बाहर चूल्हा होता था, उस पर ही खाना बनाना होता था, तो इस वजह से मना करते होंगे। और अग्नि भी हमारे देवता होते हैं, तो देवता को इस समय परेशान नहीं किया जाता है ना, तो इस वजह से कहा जाता होगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए ये कहा जाता है कि ग्रहण के दौरान आपको किसी की बुराई नहीं करनी, बड़ों का आदर करना है, सम्मान करना है। तो ये तो हमेशा हमें करना चाहिए, हमेशा बड़ों का आदर करना चाहिए और सम्मान करना चाहिए और किसी को बुरा नहीं बोलना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा ये कहा जाता है कि ग्रहण के दौरान ना मंत्रों का जाप करना चाहिए, अपने इष्ट देव को याद करना चाहिए, लेकिन आराम आराम से अपने मन के अंदर। तो आप ग्रहण के दौरान आराम से बैठ जाइए और अपने इष्ट देव को याद कीजिए, मंत्रों का जाप कीजिए, या फिर कुछ नहीं कर सकते हैं तो आराम से मोबाइल फ़ोन में आप गाना मतलब कि भजन वगैरह, मंत्र वगैरह चला दीजिए और उसको अपने आ, कान में हेडफोन के द्वारा सुन सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे भी आपका काम हो जाएगा। इसके बाद देखिए ग्रहण के दौरान कहा जाता है कि नहाना धोना नहीं चाहिए, तो इस समय आप मत नहाइएगा और सुबह ही नहा लेते हैं नॉर्मली सब, और शाम में नहाना है तो ग्रहण खत्म होने के बाद नहा लीजिएगा। इसके अलावा ये कहा जाता है गर्भवती महिला को ग्रहण के दौरान घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि इससे उनको नुकसान पहुंच सकता है। तो देखिए हो सकता है कि आपको हॉस्पिटल जाना हो, या फिर आपको कोई ज़रूरी सामान लाना हो, या फिर आपको यात्रा करना हो, क्योंकि भाई त्यौहार का समय है तो बहुत से लोग अपने घर जाते हैं।
तो ऐसे में आप क्या करेंगी? तो देखो जी, अगर आप ग्रहण लगने से पहले ही गाड़ी में बैठ गए हैं या फिर ट्रेन में, एरोप्लेन में कहीं बैठ गए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपको ग्रहण के दौरान ही बाहर निकलना है तो ऐसा कहा जाता है कि आपको ना अपने पेट पे गेरू लेप लेना चाहिए, इससे ग्रहण का प्रभाव आपके बच्चे पे नहीं पड़ता। इसके अलावा जो कच्चा नारियल होता है ना, आपको अपने साथ वो रखना चाहिए, क्योंकि कच्चा नारियल काफ़ी शुद्ध माना जाता है और बहुत सारी नेगेटिव चीज़ों को आपसे दूर करता है। इसके अलावा तीसरी बात ये कही जाती है कि ग्रहण लगने से पहले ही आपको क्या करना है कि, या फिर ग्रहण जब स्टार्ट होता है जब भी आपको क्या करना है कि कोई सा धागा ले लेना है और आपको अपने सिर से लेके पैर तक नापना होता है, उसके बाद उसको कहीं टांग दीजिए, इससे ग्रहण का प्रभाव उस धागे पर चला जाता है और आप ग्रहण से बची रहती हैं। तो ये ग्रहण के दौरान कुछ उपाय होते हैं जो कि आप कर सकते हैं। इसके अलावा आप कोशिश करें कि जब ग्रहण लग रहा हो और आपको घर से बाहर जाना हो तो आप अपने अंग को अच्छे से ढक के बाहर निकलें ताकि ग्रहण का प्रभाव आप पे ना पड़े। बाकी तो ग्रहण के दौरान ना ही जाएँ तो अच्छा है, लेकिन जाना चाहते हैं तो इस तरीके से आप उपाय कर सकती हैं। तो ये कुछ चीज़ें थी जो कि ग्रहण के दौरान नहीं करना है आपको, जिन बातों का ध्यान रखना है वो मैंने आपको बता दिया और क्या करना है क्या नहीं करना है वही बता दिया। तो बाकी इन्हीं बातों का ध्यान रखिएगा और जो भी सवाल हैं आप पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोगों से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, नमस्ते।